Hello student, let's crack UPSC CSE के हिंदी प्लेटफॉर्म पर मैं Shankar Jha आप लोगों का स्वागत करता हूं। आप Unacademy का Subscription कैसे लें और इस Subscription को लेकर आप क्या-क्या बेनिफिट उठा सकते हैं, इससे पहले आप मेरे बारे में जान लें। मेरे पास आठ वर्षों के टीचिंग का एक्सपीरियंस है और मैंने दिल्ली और दिल्ली के बाहर देश के कई प्रतिष्ठित संस्थानों और शहरों में पढ़ाया है। मैं हिस्ट्री और ज्योग्राफी ऑप्शनल पेपर तथा सामान्य अध्ययन का सेक्शन पढ़ाता हूँ। मैंने यूपीएससी के दो बार इंटरव्यू दिए हैं, जीपीएससी का मैंने तीन बार इंटरव्यू दिया है और आरपीएससी के मैंने एक बार इंटरव्यू दिया। ये मेरा Unacademy का टेलीग्राम लिंक है, आप इसे ज्वाइन कर लें, सब्सक्राइब कर लें ताकि क्लास से संबंधित जो भी टाइम होता है, जो क्लास पीडीएफ होता है और पेपर कटिंग आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। अब आप Unacademy का Subscription लेना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर से जाके Unacademy का एक लर्निंग ऐप डाउनलोड करना होगा, तब आप Unacademy का Subscription और उसके प्रोग्राम का बेनिफिट उठा सकते हैं। जब आप Unacademy का Subscription लेते हैं तो आपको क्या-क्या बेनिफिट मिलता है, तो इसमें सबसे पहले आपको डेली लाइव क्लास मिलता है और इस लाइव क्लास में आप अपने एजुकेटर के साथ इंगेज होकर डिस्कशन करके क्वेश्चन पूछ के क्लास से संबंधित जो भी डाउट होता है आप उसको क्लियर कर लें। दूसरा, आपको लाइव टेस्ट और क्विज मिलता है। इस लाइव टेस्ट और क्विज में आपको पीटी का और मेंस का दिया जाता है और इसके आधार पर डेली बेस के आधार पर आपको अपने प्रिपरेशन को टेस्ट करने का अवसर मिल जाता है। तीसरा, आपको स्ट्रक्चर कोर्स की प्राप्ति होती है जिसमें एक निर्धारित समय में आपके यूपीएससी का सिलेबस कवर करा दिया जाता है। और चौथा, आप अनलिमिटेड एक्सेस को प्राप्त करते हैं, अर्थात आप भीड़ का हिस्सा नहीं बनते, देश के सबसे लार्जेस्ट ऑनलाइन एजुकेशन प्लेटफॉर्म से जुड़ जाते हैं और देश के टॉप एडुकेटर से मार्गदर्शन लेने का अवसर प्राप्त करते हैं। और Unacademy के द्वारा हिंदी माध्यम में यूपीएससी के लिए चलाए गए मोर देन पंद्रह हज़ार से भी अधिक प्रकार के कोर्सेज जो यूपीएससी के पीटी से, उसके मेंस प्रोग्राम से और जो इंटरव्यू गाइडलाइन प्रोग्राम से संबंधित है, आप उसका बेनिफिट उठाते हैं। अर्थात Unacademy के एक Subscription से आप मल्टी बेनिफिट को प्राप्त करते हैं। Unacademy के जीएस का दो प्रकार का Subscription है, एक प्लस कोर्स का Subscription है और दूसरा आइकॉनिक Subscription. तो प्लस कोर्स के 12 मंथ का जो Subscription फीस है ये उनचास हज़ार पाँच सौ रुपया है और यदि आप मेरा रेफरल कोड ShankarYT प्रयोग करेंगे तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तब 12 मंथ के प्लस कोर्स का Subscription आपको चौवालीस हज़ार पाँच सौ पचास में प्राप्त हो जाएगा। यदि आप 24 मंथ के प्लस कोर्स का Subscription लेना चाहते हैं, ये बहत्तर हज़ार का है, जहाँ पर भी मेरा referral code ShankarYT apply करेंगे तो टेन परसेंट इंस्टेंट डिस्काउंट पाएंगे। तब 24 मंथ का Subscription आपको चौंसठ हज़ार आठ सौ में प्राप्त हो जाएगा।
ये इसका जो दूसरा सब्सक्रिप्शन है वो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन कहते हैं। तो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के बारह मंथ का जो सब्सक्रिप्शन है ये उनहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये का है और यदि आप मेरा रेफरल कोड ShankarYT प्रयोग करेंगे तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। अब बारह मंथ का प्लस कोर्स आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन आपको बासठ हज़ार पाँच सौ पचास में प्राप्त होगा। और यदि आप चौबीस मंथ का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो इसका सब्सक्रिप्शन फीस एक लाख सात हज़ार रुपया है और मेरा रेफरल कोड ShankarYT प्रयोग करेंगे तो टेन परसेंट इंस्टेंट डिस्काउंट पा जाएंगे। तब आपको चौबीस मंथ का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ninety six thousand three hundred में प्राप्त हो जाएगा। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आपको प्राप्त क्या क्या होता है, तो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आपको daily live class, test series, unlimited practice, structure schedule मिलता है। ये चारों चीज़ें आपको आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन और प्लस कोर्स में भी मिलता है। तो फिर आपके मन में आता होगा कि आखिर आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में एक्स्ट्रा क्या मिलता है। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आपको एक्स्ट्रा मिलता है personal coach, daily mains question answer writing, study planner और पर्सनल फीडबैक मिलता है। अर्थात इसमें आपको एक प्रॉपर कोच मिल जाता है जिसके नेतृत्व में आप सिविल सर्विसेज की तैयारी करते हैं। जाहिर सी बात है कि सिविल सर्विसेज जो देश की सबसे प्रतिष्ठित सेवा है, इसमें जाने के लिए जब आप तैयारी शुरू करते हैं तो एक प्रॉपर मार्गदर्शक होना चाहिए जो आपको बताए कि आपकी अच्छाई क्या है, आपकी कमजोरी किस सेक्शन में है और उस पर काम करने के लिए वो आपका मदद करे, आपके लिखे हुए कंटेंट को चेक करे, तो वो आपको आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में मिलता है। इसी प्रकार इसके साथ साथ आप ऑप्शनल पेपर का भी अलग से सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और ऑप्शनल पेपर के बारह मंथ का जो सब्सक्रिप्शन फीस है ये सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपया है और यदि आप मेरा रेफरल कोड ShankarYT प्रयोग करेंगे तो आप टेन परसेंट डिस्काउंट पाएंगे। तब आपको बारह मंथ का जो सब्सक्रिप्शन है चौबीस हज़ार सात सौ पचास में प्राप्त हो जाएगा। और मैंने अकेडमी के यूट्यूब चैनल पर ज्योग्राफी ऑप्शनल पेपर की क्लास शुरू की है। ये टू पी एम में क्लास होती है, तो आप लोग इस क्लास को ज्वाइन करें और फिर आपको ऑप्शनल पेपर में अपना <clears throat> सफलता सुनिश्चित करें। साथ ही Unacademy के द्वारा एक कम्बाट जो एक कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम टाइप का है, आप उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसमें आपको केवल इनरोल करना होगा, इनरोल करके आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं और कई सारे प्राइजेज जीत सकते हैं, अपने तैयारी के स्तर को परख सकते हैं। ये पैंतालीस मिनट का है, साठ क्वेश्चन होगा, तेरह कॉम्बाट्स है, सिक्स सेक्शन रिलेटिव स्कोरिंग और अल्टरनेट संडे को होती है, तो आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, प्राइज जीत सकते हैं। और फिर जो यूपीएससी दो हज़ार ग्यारह के प्रीलिम्स के छः मंथ रह गए हैं, उसको ध्यान में रखते हुए Unacademy के द्वारा इक्कीस दिसंबर से कई सारे कोर्सेज की शुरुआत की गई है, तो आप उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसमें जो इक्कीस दिसंबर को कोर्सेज की शुरुआत की गई है उसकी जो विशेषता है, फुल सिलेबस कवरेज है, टॉप एडुकेटर आपका मार्गदर्शन करेंगे, prelims test series with analysis होगा, फिर आपको पीडीएफ स्टडी मटेरियल मिलेगा, डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशन होगा और इंटरव्यू प्रिपरेशन आपको साथ में कराया जाएगा।
और न केवल 2021 बल्कि 2022-23 के एग्ज़ाम को भी ध्यान में रखते हुए कई सारे कोर्सेज की शुरुआत की गई है 21 दिसंबर को। तो आप उन किसी भी कोर्सेज में एडमिशन लेके आप अपनी सफलता को Unacademy के मार्गदर्शकों के नेतृत्व में सुनिश्चित कर सकते हैं। और Unacademy का आइकॉनिक Subscription जिसके बारे में मैंने आपको पीछे भी बताया, वो हाइक करने वाला है। आप या आपके मित्रों में से यदि कोई Unacademy का आइकॉनिक Subscription लेना चाहता है तो आप जल्द से जल्द ले लें और मेरा रेफरल कोड ShankarYT प्रयोग करेंगे, जैसे मैंने पहले ही बताया है। तो मेरा रेफरल कोड प्रयोग करने से आपको टेन परसेंट इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, तो ये ध्यान में रखेंगे। तो एक बार फिर से सबका, और मैं प्रत्येक दिन सुबह सात ए एम में स्पेशल क्लास लेता हूँ, तो आप उस स्पेशल क्लास में भी हमसे जुड़ें और उसका आप बेनिफिट उठाएं। यह जो स्पेशल क्लास होता है यह भी फ्री होता है, केवल इसके लिए आपको एक Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना होगा। और इसमें हम एक साथ अभी पॉलिटी की क्लास चल रही है, इसमें ज्योग्राफी वर्ल्ड मैपिंग की क्लास चल रही है और एंशिएंट हिस्ट्री पर आधारित जो है सो एमसीक्यू का सेशन चल रहा है, तो आप इसमें पार्टिसिपेट करें। और ये सभी जो प्रोग्राम है 2021 और 2022 के यूपीएससी पीटी पर फोकस आधारित प्रोग्राम है, आप इसमें आइए, पार्टिसिपेट कीजिए। केवल आपको एक Unacademy का लर्निंग ऐप इसके लिए डाउनलोड करना होगा। एक बार पुनः सबका सांप्रदायिकता का उत्थान और देश के विभाजन के भाग दो में सभी का स्वागत है। पहला लेक्चर आप तक पहुंच चुका होगा और मैं उम्मीद करता हूं कि आपने उसका समझा होगा, देखा होगा, सुना होगा। और आज हम उस कड़ी को आगे बढ़ाते हैं। तो सबसे पहले टॉपिक पर चलने से पहले, क्लास की शुरुआत करने से पहले हम लोग अभी तक इस टॉपिक में क्या-क्या जान चुके हैं उसको थोड़ा सा एक टॉपिक को रिलेट करने के लिए कर लेते हैं, फिर हम लोग आगे बढ़ जाएंगे। तो सांप्रदायिकता में अब तक हम लोग इसमें क्या-क्या कर चुके हैं वो क्या है, तो सबसे पहले हम लोगों ने सांप्रदायिकता के बारे में शुरुआत आंतरलेखन की कैसे करनी है, परिचय लिखा। परिचय के बाद फिर हमने दिखाया था आपको कि सांप्रदायिकता क्या है इसके बारे में हमने, और सांप्रदायिकता क्या है तो इसके जो विभिन्न चरण होते हैं, पहले चरण में सांप्रदायिक विचारधारा की क्या मान्यता होती है, दूसरे चरण में सांप्रदायिक विचारधारा की क्या मान्यता होती है, तीसरे चरण में सांप्रदायिक विचारधारा की क्या मान्यता होती है, ये बताया था। और साथ ही भारत में सांप्रदायिकता के विकास का चरण भी आपके साथ डिस्कस किया था कि तीन चरण में सांप्रदायिकता का एक नरमपंथी चरण है, एक मॉडरेट चरण है और एक उग्रपंथी चरण है, उस पर मैंने जिक्र किया था। फिर तीसरा चौथा सेक्शन इसमें मैंने कि क्या भारत में सांप्रदायिकता पहले से मौजूद था या अंग्रेजों के आने के बाद ये सांप्रदायिक बीजारोपण हुआ, मध्यकाल में कहीं इसकी जड़ें खोजी जा सकती है या नहीं। तो फाइनल इसका निष्कर्ष क्या आया था वो आपने देख लिया होगा कि अंग्रेजों के आने के बाद से ही सांप्रदायिकता का उत्थान भारत में होना शुरू हुआ था। मध्यकाल या प्राचीन किसी भी समाज में, हमारे यहाँ के समाज में इस तरह की चीज़ें नहीं दिखाई देती है।
और चौथा हम लोगों ने उसके बाद सांप्रदायिकता के उदय और विकास के कारण पर हम लोगों ने चर्चा शुरू किया था। तो दो कारणों की इस पर हमने चर्चा कर ली है। एक कि पहला और सबसे प्रमुख जो अंग्रेजों की बांटो और राज करो की नीति थी वो किस प्रकार सांप्रदायिकता के उत्थान के लिए उत्तरदायी थी, और दूसरा जो सर सैयद अहमद खां थे, सर सैयद अहमद खां के बारे में हमने हर एक पक्ष पर चर्चा किया था। तो सर सैयद अहमद खां और उनके जो विचार थे किस तरीके से सांप्रदायिकता को बढ़ावा दिया उस पर। आज हम इसी कड़ी में आगे बढ़ेंगे, कारण सहित उसके विकास और उसके एक्सपेंशन पर धीरे धीरे हम आगे बढ़ते चलेंगे। तो सर सैयद अहमद खां और उसके बाद जो अब तीसरा पॉइंट होगा सांप्रदायिकता के विकास का कारण, तो हम उसी पर चल रहे हैं और धीरे धीरे अब इसको आगे बढ़ाते हैं। तो तीसरा पॉइंट हो जाएगा सांप्रदायिकता के विकास के कारण में कि अन्य वह कारक, अन्य कारण जिसने, अन्य कारण जिसने, जिसने मुसलमानों में सांप्रदायिक विचारधारा को और अलगाववाद को प्रोत्साहन दिया। अन्य कारण जिसने मुसलमानों में, जिसने मुसलमानों में सांप्रदायिक विचारधारा, मुसलमानों में सांप्रदायिक विचारधारा और अलगाववाद को बढ़ावा दिया, विचारधारा और अलगाववाद, सेपरेटिज्म कहते हैं इसको, पृथकतावाद भी कहते हैं, अलगाववाद को बढ़ावा दिया। इस पर अब हम लोग डिस्कशन करते जा रहे हैं। तो इसके अंतर्गत ऐसे तीन पॉइंट को रखा जा सकता है जिसने मुसलमानों को और सांप्रदायिक रुझान की ओर आकर्षित किया। तो वह एक हो जाएगा जिसको हम लोग कहते हैं कि शिक्षा, सबसे पहला पॉइंट, इसका क्या रिलेशन है इससे वो देखेंगे। दूसरा, इन लोगों में क्या था कि व्यापार का विकास भी कम हुआ था, तो वो देखेंगे। और तीसरा देखेंगे कि इन लोगों के समाज से उद्योग में भी लगे लोग कम आए थे, तो हम लोग इन तीन कारणों से क्या हुआ था कि चूंकि मुसलमानों में जो था कि अभी भी ये लोग आधुनिक शिक्षा से दूर थे। सबसे पहला पॉइंट तो यही ध्यान में रखेंगे कि 19वीं शताब्दी का उत्तरा 19वीं शताब्दी का उत्तरार्ध का समय जैसे जैसे आगे बढ़ रहा था तब भी ये लोग आधुनिक शिक्षा से दूर थे, आधुनिक शिक्षा से दूर थे। और आधुनिक शिक्षा से दूर थे तो इसका क्या प्रभाव होगा आप जान सकते हैं। आधुनिक शिक्षा से दूर थे और न केवल दूर थे बल्कि अभी भी इनमें रूढ़िवादी और परंपरागत शिक्षा का अधिक प्रचलन था। रूढ़िवादी और परंपरागत शिक्षा का अधिक प्रचलन था, परंपरागत शिक्षा का शिक्षा का प्रचलन था, परंपरागत शिक्षा का प्रचलन था। तो जाहिर सी बात है कि एक तो उस समय क्या था कि इसका क्या इम्पैक्ट होगा वो उसको आपको लिंक करके समझ।
इसका इम्पैक्ट ये होगा कि चूंकि उस समय एक तो रोजगार के अवसर थे नहीं, ब्रिटिश शासन काल था, जो भी थोड़ी बहुत रोजगार कंपनी के क्लर्क कर्मचारियों को मिलती थी उसके लिए क्या होना चाहिए, आधुनिक, यानी कि एक तो रोजगार नहीं और जो रोजगार का अवसर उपलब्ध है वो सीमित है, सीमित अवसर के लिए अंग्रेजी पढ़ा लिखा होना चाहिए। ये लोग आधुनिक शिक्षा प्राप्त थे नहीं, तो क्या था कि रूढ़िवादी और परंपरागत, तो एक तो इनको रोजगार से दूर रहे और इसके कारण चूंकि रूढ़िवादी और परंपरागत शिक्षा का प्रचलन था इसलिए इनके समाज पर क्या हुआ कि ऐसे तत्वों का प्रभाव अधिक रहा। समाज पर रूढ़िवादी तबकों का प्रभाव अधिक रहा, रूढ़िवादी विचार वाले लोगों का प्रभाव अधिक रहा, विचार वाले रूढ़िवादी विचार वाले लोगों का प्रभाव अधिक रहा, लोगों का प्रभाव अधिक रहा। जाहिर सी बात है कि जहाँ पर मुसलमानों में भी आधुनिक शिक्षा का विकास हुआ था वहाँ पर इसका इम्पैक्ट कम था। जैसे मुंबई था तो मुंबई में मुसलमानों में भी थोड़ी बहुत आधुनिक शिक्षा का प्रभाव हुआ था, तो वहाँ पर उनमें रूढ़िवादी विचार का प्रभाव कम था और वहाँ से कई ऐसे मुसलमान लीडर थे जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हुए और अंततः भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के साथ राष्ट्रीय आंदोलन के साथ जुड़े रहे। लेकिन आधुनिक शिक्षा, इसको बिल्कुल सिक्वेंसली आप समझेंगे और कॉन्सेप्ट पर आधारित है कि आप आधुनिक शिक्षा से दूर हैं, आपके समाज में अभी भी रूढ़िवादी और परंपरागत शिक्षा का प्रभाव है, तो ऐसे में क्या होता है, आज भी देखेंगे समाज में यदि आधुनिक शिक्षा ना हो तो ऐसे समाज में जो परंपरागत तबके के लोग होते हैं, जो रूढ़िवादी ऑर्थोडॉक्सी विचारधारा वाले लोग होते हैं, उन लोगों का प्रभुत्व हो जाता है और ऐसे लोगों का प्रभुत्व हो जाएगा तो धीरे धीरे वो समाज क्या हो जाएगा, एक ऐसे दिशा की ओर ले जाना चाहते हैं जिसमें रूढ़िवादी वर्ग को अपना हित होता है। अब उसका हित किसमें होगा, तो वो अलगाववाद को प्रोत्साहन देगा, इस तरीके के विचार रखेगा। तो धीरे धीरे क्या हुआ था कि इनके समाज में भी एक दूसरा, इस आधुनिक शिक्षा से कट जाने के कारण क्या हुआ था कि आधुनिक शिक्षा से जो ये कट गए थे, इसके कारण इनके लिए क्या हुआ था, रोजगार के अवसर सीमित हो रोजगार के अवसर सीमित हो गए। एक तो रोजगार था नहीं और जो भी थोड़ी बहुत रोजगार थी वो रोजगार के अवसर क्या हो चुके थे, सीमित थे। ये ध्यान में रखने की जरूरत है। अब जब ये रोजगार के अवसर सीमित थे तो इसी मुद्दे को लेकर जो है सर सैयद अहमद खां और अन्य विचारकों ने मुसलमानों के लिए अलग से प्रावधान करने का विचार सामने रखा। सर सैयद अहमद खां सर सैयद अहमद खां और अन्य लोगों ने मुसलमानों के लिए अन्य लोगों ने मुसलमानों के लिए अलग से रोजगार पर विचार करने को कहा अंग्रेजों को। मुसलमानों के लिए ये नहीं कि हम अपने समाज में सुधार चाहते हैं, हम आधुनिक शिक्षा लाएं तो खुद जैसे शिक्षित होते जाएंगे रोजगार के अवसर आपके लिए क्रिएट होते जाएंगे। तो इन्होंने संकीर्ण राजनीति यहाँ से शुरू करने शुरू कर दी कि अन्य लोगों ने रोजगार यानी कि मुसलमानों के लिए रोजगार के विशेष प्रावधान किए जाएं, इस पर इन्होंने फोकस करना शुरू कर दिया। और आज भी आप देखते हैं कि भारत में ये जो मुद्दा है रोजगार का मुद्दा, वो तो काफ़ी हाईलाइट। तो एक विंग ये शिक्षा का था जो इनमें था। दूसरा क्या था कि मुसलमानों में व्यापार और उद्योग का भी विकास कम हुआ, यानी कि मुस्लिम समाज से व्यापारी कम आए और उद्योग धंधों का भी उनके समाज में विकास कम हुआ। तो जाहिर सी बात है कि जब समाज में शिक्षा का कमी होगी, व्यापार की कमी होगी, उद्योग धंधे में लगे लोगों की कमी होगी, तो व्यापार और उद्योग धंधे में लगे लोग जो होते हैं ना, इसको दो दृष्टिकोण से आप समझेंगे तो ऐसे लोग क्या होता है कि विभिन्न क्षेत्र की यात्रा करते हैं। ऐसे लोग क्या करते हैं, जब आप व्यापार में लगे हैं, उद्योग में लगे हैं, तो विभिन्न क्षेत्र की यात्रा करेंगे। जाहिर सी बात है कि आपको कच्चा माल लाना होगा, बेचना होगा, विभिन्न क्षेत्र की यात्रा करेंगे, कई शहरों में जाएंगे, और जब विभिन्न क्षेत्र की यात्रा करेंगे, कई शहरों में जाएंगे, तो आप कई प्रकार के विचारों से अवगत होंगे, कई प्रकार के विचारों से आप अवगत होंगे, विचारों से अवगत होंगे। और जाहिर सी बात है कि जब आप कई प्रकार के विचारों से अवगत होंगे तो आपका मानसिक क्षितिज जो है, सोच का जो दायरा है, मानसिक क्षितिज वाइड हो जाएगा। तब धीरे धीरे क्या होगा, क्षितिज का विस्तार होगा। तो ऐसे समाज में आधुनिकता जल्दी प्रसार होता है। यूरोप में जो पुनर्जागरण हुआ था उसका एक कारण ये था, तो वहाँ के जो व्यापारी थे, जो लोग थे, कई शहरों में जाते थे, वहाँ से शहर जो था सो कॉस्मोपॉलिटन संस्कृति का आज जिसको कहते उस तरीके का केंद्र हो जाता था। शहर का वातावरण खुला ओपन होता है, तो ऐसे में संकीर्ण विचारों की जगह कम होती है। अब चूंकि मुस्लिम समाज से व्यापारी भी कम आए, उद्योग धंधे भी कम लगे, यानी उससे कम आए, शिक्षा का कम था, तो ऐसे स्थिति में क्या हुआ कि समाज पर जो रूढ़िवादी जमींदार तबका का लोग था, जो कि मुस्लिम समाज से भी जमींदार थे, तो बंगाल में स्थायी बंदोबस्त लागू की गई थी कई जगह पर, तो ऐसे में क्या हुआ कि इनके समाज पर रूढ़िवादी जमींदार तबका का प्रभाव अधिक रहा, तबका का प्रभाव अधिक रहा। और ये जो रूढ़िवादी जमींदार तबका थे, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान, यहाँ पर फिर कॉमन है, चाहे वो जमींदार हिंदू हो या मुसलमान हो, ये अंग्रेजों के भक्त होते थे, या अंग्रेजों के समर्थक होते थे। और जब ये अंग्रेजों के समर्थक थे तो जाहिर सी बात है कि ये किस तरीके के विचार करेंगे, क्योंकि इनका आर्थिक हित इसी में है, ऐसे जमींदारों का, चाहे वो हिंदू वर्ग से हो या मुसलमान वर्ग से हो, ऐसे लोगों का इसी में लाभ होता था कि ब्रिटिश शासन यहाँ बना रहे, और ब्रिटिश शासन बना रहेगा तो उनको उनका मिलता रहेगा लाभ। तो ऐसे में क्या हुआ कि ये वर्ग अंग्रेज समर्थक रहे, और अंग्रेज समर्थक रहने का क्या हुआ कि मुसलमान समाज पर इनका प्रभाव अधिक रहा रूढ़िवादी विचारों का, और धीरे धीरे ये लोग जो थे तो सांप्रदायिक विचारधारा की ओर मुस्लिम समाज को लेते गए। ये जो सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि थी मुस्लिम समाज की, इसमें भी सांप्रदायिकता को बढ़ावा देने का काम किया। यदि इनके समाज में शिक्षा का अधिक विकास होता, यदि व्यापारी वर्ग से लोग अधिक आते, उद्योग धंधों वाले अधिक आते, तो हो सकता था कि ऐसी परिस्थितियां ना उत्पन्न होती, क्योंकि तब इनमें आधुनिक विचारधारा आ जाता, ये विभिन्न क्षेत्र की यात्रा करते, तो फिर परिस्थितियां कुछ अलग हो सकती। तो तीसरा कारण ये है, ये ध्यान में रखने की आपको जरूरी है। चौथा पॉइंट जिसने सांप्रदायिकता के उत्थान और विकास को बढ़ावा दिया था वह हो जाएगा आपका इतिहास लेखन में सांप्रदायिकता। वह हो जाएगा इतिहास लेखन में सांप्रदायिकता, इतिहास लेखन में सांप्रदायिकता, इतिहास लेखन में सांप्रदायिकता। तो इतिहास लेखन में जो सांप्रदायिकता है वो बेसिकली क्या है और यह किस तरीके से बढ़ावा दिया वो आप ध्यान से देखें। इतिहास लेखन में जो सांप्रदायिकता है ये बेसिकली ब्रिटिश इतिहासकारों की देन है, क्योंकि उनको अपना आर्थिक शोषण का जो शैली था, जो भारत पर उपनिवेश स्थापित किया था उन्होंने, भारत को उपनिवेश के रूप में तब्दील किया था, तो ब्रिटिश इतिहासकारों ने ऐसी कई सारी मनगढ़ंत कहानियां जड़ी ताकि उनका शोषणकारी चरित्र सही हो। तो ब्रिटिश इतिहासकारों द्वारा और इस तरह के ब्रिटिश इतिहासकारों का अनुसरण करने वाले कुछ भारतीय इतिहासकारों ने, अनुसरण करने वाले भारतीय इतिहासकारों के द्वारा ऐसी गलतियां भी की गई जिससे सांप्रदायिकता के विकास हुआ। अनुसरण करने वाले भारतीय इतिहासकार, तो अनुसरण करने वाले भारतीय इतिहासकार और ब्रिटिश इतिहासकारों ने इतिहास के माध्यम से, लेखन के माध्यम से कैसे सांप्रदायिकता का विकास किया, तो इसको आपको दो सेक्शन में समझना है, यानी कि दो विंग में समझना है। इस तरीके के इतिहास लेखकों ने क्या किया कि जैसे प्राचीन काल का जो इतिहास है उसको और मध्यकाल के इतिहास को इस तरीके से प्रस्तुत किया जिससे हिंदू और मुस्लिम समाज में एक तरीके से सांप्रदायिक वैमनस्य की विचारधारा का फूट हुआ। जैसे कि जो ब्रिटिश इतिहासकार थे और जो कुछ भारत उसी परंपरा का अनुसरण करने वाले भारतीय इतिहासकार थे, इन्होंने प्राचीन भारत के इतिहास को विभिन्न उपलब्धियों का काल माना, विभिन्न उपलब्धियों का काल माना, विभिन्न उपलब्धियों का काल माना, यानी कि विभिन्न उपलब्धियों का काल माना, सामाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक क्षेत्र में विभिन्न उपलब्धियों का काल माना। जबकि मध्यकाल को इन्होंने क्या किया है, जो है अवनति का काल माना, मध्यकाल को अवनति का काल माना। इस तरीके से न केवल मध्यकाल को अवनति का काल माना, बल्कि इस समय माना कि सभी शासक मुसलमान, सभी शासक मुसलमान और शासित गैर मुस्लिम जनता, सभी शासक मुसलमान और शासित जो थे वो हिंदू थे या शासित गैर मुस्लिम जनता थी। इस तरीके से इन्होंने इतिहास लेखन में सांप्रदायिकता का कूट बो दिया। अब जाहिर सी बात है कि यहाँ पर विभिन्न उपलब्धियों का काल माना, इसको जो है सो हिंदू उपलब्धि का काल मान दिया, हिंदुओं के उपलब्धि का काल मान दिया, उसको जो है मध्यकाल को पूरी तरीके से मुस्लिम इतिहास के रूप में वर्णित कर दिया और उसमें भी किस रूप में कि इसको अवनति का काल, सभी शासक मुसलमान और अभी सभी शासित जो थे हिंदू जनता। तो इस तरीके से अब आप देख रहे हैं कि इतिहास लेखन के माध्यम से ब्रिटिश इतिहासकारों के द्वारा सांप्रदायिकता का पुट डाल दिया, जबकि ऐसी कोई बात नहीं थी। यदि आप इतिहास का निष्पक्ष मूल्यांकन करेंगे तो यदि आप प्राचीन काल को ही देखेंगे तो जाहिर सी बात है कि यदि प्राचीन काल में अवश्य विभिन्न संस्कृतियां थी और विभिन्न उपलब्धियों का दौर, राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक जीवन में भी प्राचीन काल में विभिन्न उपलब्धियों का दौर रहा था, लेकिन यह केवल हिंदू काल ही नहीं था, ऐसी कोई बात नहीं थी। आप देखते हैं कि दक्षिण भारत में आप देखेंगे तो अरबों का राष्ट्रकूटों के समय से ही आगमन हो जाता है, आपको तर्क देना होगा यहाँ पे। और राष्ट्रकूट शासन काल में तो आप देखेंगे कि अरबों को मस्जिद बनाने की अनुमति थी, सब कुछ उनको करने, व्यापार करने की अनुमति थी। वहाँ पर बहुत सारे संप्रदाय के लोग बस भी गए थे, केरल के तट के साथ व्यापार करते थे, वहाँ पर भी कई सारे मुस्लिम संप्रदाय के लोग बसे हुए थे। इसी के बाद आप देखेंगे कि फिर महमूद कासिम का आक्रमण होता है, वहां पर भी उन्होंने अपना राज्य स्थापित कर लिया, कुछ समय तक रहता है। तो ऐसा नहीं था, समझने की जरूरत है। ठीक उसी तरीके से मध्यकाल अवनति का काल भी नहीं था कि इस समय भी इतिहास जो होते ग्रेजुअली होता है, उत्थान और पतन चलते रहते हैं इतिहास में, लेकिन मध्यकाल अवनति का काल नहीं था। आज भी आप देखेंगे कि चाहे वो सल्तनत काल हो या मुगल काल हो, भारत में आज भी जो पर्यटन का जो इनक्रेडिबल इंडिया जिसको हम लोग कहते हैं, वो सब मध्यकाल की देन है, प्राचीन काल की देन है। केवल मध्यकाल अवनति का काल नहीं था। और इसी प्रकार केवल सभी शासक मुसलमान नहीं थे, यह भी सत्य नहीं है। हमें महाराणा प्रताप जैसे शासक मिलते हैं, शिवाजी जैसे शासक मिलते हैं, राणा सांगा जैसे शासक मिलते हैं, और कई क्षेत्रीय राज्य थे जहाँ पर हिंदू शासक होते। तो सभी शासक मुसलमान भी नहीं थे और सभी शासित गैर मुस्लिम जनता भी नहीं थे, क्योंकि धीरे धीरे जो यहाँ पर आक्रांता के रूप में आए, लेकिन धीरे धीरे यहीं होकर रह गए और फिर धीरे धीरे भारत के संस्कृति के साथ घुलने मिलने का उन्होंने प्रयास किया, जिसका आउटपुट आज भारत की जो है एक सामाजिक संस्कृति है। और यदि बड़े तौर पर देखा जाए, चाहे वो प्राचीन काल हो और मध्यकाल हो, खासकर जब मध्यकाल की बात की जाती है तो मध्यकाल में यदि कर के बोझ से।
जनता उत्पीड़ित थी तो दोनों प्रकार का, हिंदू जनता पर भी कर का बोझ था और मुस्लिम जनता के ऊपर भी कर का बोझ था। ऐसा नहीं था कि मुस्लिम जनता पूरी तरीके से जो था सो अमृत में या दूध में थे और हिंदुओं के ऊपर काफी अत्याचार होता था। जहाँ अत्याचार हुए उसका राजनीतिक कारण था। यदि कहीं पर मंदिर तोड़े गए, कहीं पर इस तरीके की चीजों का, तो उसका एक केवल आप उसको बड़े तौर पर देखेंगे तो राजनीतिक और विद्रोहों के समय चूंकि क्या होता था ना कि ये सब केंद्र बिंदु हो जाते थे विद्रोहियों को ठहरने के, इसलिए उसको तोड़ा गया। किसी भी रूप में इसका सांप्रदायिक विचारधारा का विकास हो जाए इस तरीके का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था। लेकिन जो ब्रिटिश इतिहासकार हुए और उस परंपरा का अनुसरण करने वाले कुछ भारतीय इतिहासकार हुए, उन्होंने इतिहास लेखन में प्राचीन काल और मध्यकाल के बीच एक ऐसे विभाजन की लकीर खींच दी जिससे हिंदुओं में भी वैमनस्यता उत्पन्न हो और मुसलमानों में भी हो। ये जो इतिहास लेखन में सांप्रदायिकता का पुट किया गया था, यह सांप्रदायिकता के विकास का एक प्रमुख कारण हो गया। फिर नेक्स्ट पॉइंट जो सांप्रदायिकता के विकास का कारण हो जाएगा वह हो जाएगा कि सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन और उसका चरित्र। सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन, सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन आंदोलन एवं सांप्रदायिकता। तो सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन और इसकी इससे किस तरीके से सांप्रदायिकता को बढ़ावा मिलता है तो आपको समझने की जरूरत है। देखो मैं यहाँ फिर से एक बार आपको बोल देता हूँ कि कि ये जो टॉपिक है बड़ा ही कंट्राडिक्शन का है, तो यहाँ पर बड़े ही निष्पक्ष भाव से मूल्यांकन करते हैं हम लोग, करना भी चाहिए टीचर को, और आपका भी काम बनता है कि आप किसी भी पूर्वाग्रह से ग्रसित हुए बिना निष्पक्ष भाव से इस वीडियो को देखेंगे। तो इसमें सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन से कैसे सांप्रदायिकता को बढ़ावा मिलता है, तो चाहे वो हिंदू धर्म के अंतर्गत हो, हिंदू धर्म सुधारक हो, हिंदू धर्म सुधारक या समाज सुधार इस तरीके से, और चाहे मुस्लिम समाज के अंतर्गत हो, दोनों तरफ से कुछ इस प्रकार की गलतियां की गई जिससे सांप्रदायिकता का बढ़ावा हुआ, इसमें कोई डाउट नहीं। जैसे कि मुस्लिम समाज से देखेंगे तो जो बहावी आंदोलन था, बहावी आंदोलन, तो बहावी आंदोलन जो था इसने जो एक तरीके से बहावी आंदोलन का जो उद्देश्य था, जो नारा था, बिल्कुल सांप्रदायिकता को बढ़ावा देने वाला था। इस बहावी आंदोलन ने जिहाद का ऐलान किया था, और जिहाद क्या होता है ये सभी को पता होगा। बहावी आंदोलन के जो नेता थे इनका कहना था कि भारत जो है काफिरों का देश है, अर्थात वो भारत को दारुल हर्ब मानते थे, काफिर का देश मानते थे, दारुल हर्ब मानते थे और इसे वो दारुल इस्लाम में बदलना चाहते थे, दारुल इस्लाम में बदलना चाहते थे। तो यदि आप एक देश में इस तरह सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन चलाएंगे, वहां पर आप जिहाद का ऐलान करेंगे, दारुल हर्ब अर्थात भारत में रहने वाले समस्त जनता को आप काफिर मानेंगे और उसको आप दारुल इस्लाम में बदलने का प्रयास करेंगे, तो इससे तो पैरेलल रूप से अन्य सांप्रदायिकता विकसित होएंगी। तो दोनों तरफ से इस तरीके मुस्लिम समाज सुधारकों के द्वारा भी जो कुछ गलतियां की गई उनसे, और फिर जो हिंदू समाज सुधारकों के द्वारा की जाएगी उनसे भी। इसी प्रकार हिंदू समाज सुधारकों के द्वारा भी कुछ ऐसे काम किए गए जिनसे सांप्रदायिकता का बीजारोपण हुआ। तो क्या किया गया था, जैसे कि आर्य समाज के द्वारा शुद्धि आंदोलन चलाया गया था। जैसे आर्य समाज के द्वारा शुद्धि आंदोलन चलाया गया था। तो जो आर्य समाज के द्वारा शुद्धि आंदोलन चलाया गया था, जिसके तहत यह था कि यदि कोई हिंदू इस्लाम धर्म को ग्रहण कर चुका है तो फिर से वह हिंदू धर्म में इस प्रक्रिया के माध्यम से आ सकता है। जाहिर सी बात है कि इस्लाम के लोग इसको पसंद नहीं करेंगे। फिर इसी तरह से हिंदू धर्म के अंतर्गत जो भी समाज सुधारक थे, उन्होंने जो जैसे मान लीजिए सती प्रथा की आलोचना करना, जैसे वैदिक काल में सती प्रथा का प्रचलन नहीं था, उस समय नियोग यानी विधवा विवाह सबका प्रचलन था, तो इस सब को वैज्ञानिक ढंग पर और अतीत से उदाहरण देकर लोगों के सामने में रखते थे। लेकिन ये भी अपने अतीत की जो प्रेरणा लेते थे, अतीत से प्रेरणा लेने के क्रम में केवल प्राचीन भारत तक ही सिमट कर रह गए। अतीत से प्रेरणा लेने के क्रम में प्राचीन भारत तक सिमट कर रह गए, प्राचीन भारत तक सिमट कर रह गए। तो जाहिर सी बात है कि आप अतीत से प्रेरणा लेने के क्रम में मध्यकालीन भारत की उपेक्षा करेंगे, जबकि मध्यकाल में अकबर ने भी सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाने का प्रयास किया था। तो आर्य समाज के द्वारा जो शुद्धि आंदोलन चलाया गया वो, और कई सारे सामाजिक धार्मिक सुधारकों के द्वारा जो अतीत से प्रेरणा लेने के क्रम में केवल प्राचीन भारत तक सिमट कर रह गए, मध्यकाल की उपेक्षा की, इससे किसी न किसी रूप में प्रकारांतर में सांप्रदायिकता को बढ़ावा मिला। ठीक इसी तरीके से यदि हिंदू धर्म सुधारक प्राचीन काल तक ही सिमट कर रह गए, तो मुस्लिम समाज सुधारक भी अतीत से प्रेरणा लेने के लिए, अतीत से प्रेरणा लेने के लिए यानी कि समाज सुधार के लिए जब आप कहीं से प्रेरणा दृष्टांत लेते हैं, तो ये भी अपने अतीत से प्रेरणा लेने के लिए केवल मध्यकाल तक सिमट कर रह गए, मध्यकाल तक सिमट कर रह गए। और ना केवल मध्यकाल तक सिमट कर रह गए, बल्कि ये अपना अतीत मध्य और पश्चिम एशिया के इतिहास में खोजने लगे। ये अपना अतीत मध्य और पश्चिम एशिया के इतिहास में खोजने लगे, पश्चिम एशिया के इतिहास में खोजने लगे।
एशिया के इतिहास में खोजने लगे। तो इस तरीके के विचारधारा से इतिहास में खोजने लगे। तो दोनों तरफ से कुछ कुछ गलतियां की गई थी, चाहे वो मुस्लिम समाज सुधारक हो, चाहे वो हिंदू समाज सुधारक हो, दोनों तरफ से कुछ कुछ गलतियां की गई। यहाँ पर होना क्या चाहिए था, जाहिर सी बात है कि यह भी निष्कर्ष आना चाहिए जब चर्चा होती है कि होना क्या चाहिए था, तो होना क्या चाहिए था। अब आप क्लियर है कि चाहे वो हिंदू धर्म सुधारक हो या इस्लाम धर्म के सुधारक हो, भारत जो भारत दारुल हर्ब नहीं था, इसको दारुल इस्लाम में बदलने की कोई ज़रूरत नहीं थी, शुद्धि आंदोलन भी चलाने की कोई ज़रूरत नहीं थी, अतीत से प्रेरणा लेने की कोई प्राचीन भारत तक सिमट कर रहने की जरूरत नहीं थी, मध्यकाल तक आने की जरूरत थी। और उसी प्रकार मुसलमानों को भी था, वो केवल मध्यकाल तक नहीं और न पश्चिम एशिया मध्य एशिया में अपना अतीत खोजने के लिए जाते, बल्कि यहीं पर रहकर वो अपना अतीत खोजते। तो एक समन्वित संस्कृति का विकास होता, एक गंगा जामुनी संस्कृति का विकास होता। यहाँ पर एक बार और आपको नोट करके बता दूं, इसीलिए पूरा वीडियो लेक्चर देखेंगे तभी पता चलेगा कि यहाँ पर एक लाइन जरूर याद रखना है कि हालांकि जो भी समाज और धर्म सुधारक थे, इनके विचार किसी भी प्रकार से सांप्रदायिक नहीं थे, चाहे वो दयानंद सरस्वती हो, चाहे वो ईश्वरचंद्र विद्यासागर हो, चाहे कोई भी हिंदू धर्म सुधारक हो, उनके विचार किसी भी प्रकार के सांप्रदायिक नहीं थे। वो दृष्टांत देते थे और उसके लिए अतीत का ग्रहण करते थे, अतीत से प्रेरणा लेते थे। भारत के एकीकरण के समर्थक थे, सामाजिक धार्मिक सुधारों के प्रणेता थे, उसमें सुधार के प्रबल समर्थक थे। ये ध्यान में रखना है। ये हंड्रेड मतलब कि एक कठोर लेखन नहीं करना है कि ऐसा हुआ, किसी भी रूप में ये समाज सुधारक सांप्रदायिक नहीं थे, लेकिन इनके द्वारा जो किए गए कुछ कार्य के शैली थे, जिसको आप कह सकते हैं, उससे किसी न किसी रूप में सांप्रदायिकता का अवश्य विकास हुआ, इससे भी इनकार नहीं किया जा सकता, ये आप कहेंगे। तो एक बीच का रास्ता निकालना, ऐसा नहीं कि हाँ ये सांप्रदायिक थे ऐसे नहीं लिख डालना है, बिल्कुल लिखना है कि ये किसी प्रकार के सांप्रदायिक नहीं थे, इनके विचारों में कोई सांप्रदायिकता नहीं थी, इनके लेखन में कोई सांप्रदायिकता नहीं थी, बल्कि इनके द्वारा जो कुछ ऐसे कार्य किए गए उनसे, बल्कि उनका उसका उद्देश्य भी यह नहीं था कि इससे सांप्रदायिकता का विकास हो, क्योंकि ये भारत के एकीकरण, स्वतंत्रता, समाज सुधार, धर्म सुधार के समर्थक थे, लेकिन फिर भी इनके द्वारा जो कार्य किए गए उनसे किसी न किसी रूप में सांप्रदायिकता का जरूर विकास हुआ, चाहे वो हिंदू समाज सुधारक हो या चाहे फिर मुस्लिम समाज सुधारक हो, ये ध्यान में रखेंगे। फिर नेक्स्ट जो पॉइंट हो जाएगा सांप्रदायिकता के विकास में, वह हो जाएगा जिसको हम लोग कहेंगे, फिर से एक बार पीछे हम चलते हैं ताकि स्पेस बन जाए।
फिर जो हो जाएगा हो जाएगा उग्र राष्ट्रीय आंदोलन और सांप्रदायिकता। उग्र उग्र राष्ट्रवादी उग्र राष्ट्रवादी और सांप्रदायिकता, उग्र राष्ट्रवादी और सांप्रदायिकता। तो इसका किस तरीके से और इसको कैसे समझना है पूरे ध्यानपूर्वक सुनेंगे। मैं यहाँ पर किस तरीके से इस पर निष्कर्ष निकालूंगा, क्योंकि इस टॉपिक पर लेखन करना बहुत कठिन काम है, क्योंकि आपके लेखन यदि थोड़े से भी इधर से उधर हुए तो सीधे जीरो मार्क्स पास जाएंगे। उग्र राष्ट्रवादी और सांप्रदायिकता, तो सबसे पहले तो आप समझ लीजिए कि जो पहला पॉइंट आप ये याद रखेंगे कि जो भी उग्र राष्ट्रवादी थे, तो भारत में उग्र राष्ट्रवाद का विकास कब से हुआ था, तो ये तो 19वीं शताब्दी के अंतिम दशक से शुरू हो चुका था, लेकिन 1905 से हम लोग मानते हैं। तो जो उग्र राष्ट्रवादी थे भारत में, जैसे कि मान लीजिए कि लाला लाजपत राय थे, यानी लाल थे, बाल गंगाधर तिलक थे, लाल बाल पाल थे, बिपिन चंद्र पाल थे, अरविंद घोष थे। सबसे पहला पॉइंट तो यही ध्यान में रखेंगे कि ये जो उग्र राष्ट्रवादी थे ये किसी भी प्रकार से सांप्रदायिक नहीं, किसी भी प्रकार से सांप्रदायिक नहीं थे, किसी भी प्रकार से सांप्रदायिक नहीं थे, ये ध्यान में रखना। पहले ही मैं बता देता हूँ ताकि आगे आपके लिए कोई कंफ्यूजन ना रहे। ये किसी भी प्रकार से सांप्रदायिक नहीं थे। किसी भी प्रकार के कहने का अर्थ है कि ना तो इनके विचार में कोई सांप्रदायिकता थी और ना ही इनके कार्य से कोई ऐसी चीजें हमें देखने को मिलती, लेकिन फिर भी भूलवश कुछ होगा जिससे बढ़ेगा। ये भी जो थे स्वतंत्रता के समर्थक थे, शैलियां अलग थी कार्य करने के, लेकिन स्वतंत्रता के, भारत के स्वाधीनता के समर्थक थे। ना केवल भारत के स्वाधीनता के समर्थक थे, बल्कि ये राष्ट्र के एकीकरण के भी समर्थक थे, राष्ट्र के एकीकरण के भी समर्थक थे, ये याद रखना, एकीकरण के भी समर्थक थे। लेकिन इसके बावजूद भी क्या है कि इन उग्र राष्ट्रवादियों के द्वारा अपने कार्यशैली में कुछ ऐसे कार्यों को प्रवेश दिया गया जिसके कारण क्या हुआ कि यहाँ पर सांप्रदायिकता का किसी न किसी रूप में विकास हुआ। तो वो पहला क्या था, तो जैसे तिलक के द्वारा शिवाजी उत्सव की शुरुआत की गई, दूसरा रामदास उत्सव की शुरुआत की गई और तीसरा इनके द्वारा गणेश उत्सव की शुरुआत की गई। शिवाजी के द्वारा, तिलक के द्वारा शिवाजी उत्सव, रामदास उत्सव, गणेश उत्सव की शुरुआत की गई। एक दूसरा क्या है कि इसी तरीके से ये तो महाराष्ट्र और उसके बाद धीरे धीरे पूरे भारत में फैला, उसी तरीके से धीरे धीरे बंगाल में अरविंद घोष के द्वारा भवानी और काली पूजा की शुरुआत की गई। भवानी और काली पूजा की शुरुआत की गई अरविंद घोष के द्वारा, भवानी और काली पूजा की शुरुआत की गई। दूसरा, तीसरा, इसी तरीके से जो इसी समय से आप देखते हैं क्रांतिकारी राष्ट्रीय आंदोलन में विकास होता है, तो क्रांतिकारियों के द्वारा भी अपने कार्यों को अंजाम देने के लिए, क्रांतिकारियों के द्वारा भी कार्यों को अंजाम देने के लिए ये भवानी के सामने कसम खाते थे, भवानी के सामने शपथ लेते थे कि मैं ये करूंगा, भवानी के सामने शपथ लेते थे। और फिर चौथा पॉइंट कि जो शिवाजी थे, जो शिवाजी थे और जो महाराणा प्रताप थे, जो शिवाजी थे और जो महाराणा प्रताप थे, तो शिवाजी को और महाराणा प्रताप को एक तरीके से राष्ट्रीय नायक के रूप में प्रस्तुत किया गया। शिवाजी को और महाराणा प्रताप को राष्ट्रीय नायक के रूप में प्रस्तुत किया गया, जबकि औरंगजेब और इसी तरीके के अन्य शासक को खलनायक के रूप में प्रस्तुत किया गया। औरंगजेब और अन्य शासक को खलनायक के रूप में प्रस्तुत किया गया। तो यहाँ पर क्या हुआ कि अब इसको आप समझ, इसी तरीके से जैसे मान लीजिए स्वदेशी बंगाल विभाजन के खिलाफ जो स्वदेशी आंदोलन होता है, तो स्वदेशी आंदोलन में गंगा में डुबकी लगाकर जो है, गंगा में डुबकी लगाकर आंदोलन की शुरुआत की जाती है। गंगा में डुबकी लगाकर आंदोलन की शुरुआत की जाती है, आंदोलन की शुरुआत की जाती है। तो जाहिर सी बात है कि ऐसे विचार जिसमें मान लीजिए कि हालांकि ये जितने भी मैंने पहले ही कहा कि ये जो उग्र राष्ट्रवादी थे ये किसी भी प्रकार के सांप्रदायिक नहीं थे। इनके जो भी कार्य थे ये विचारों में ना कार्य में स्वतंत्रता के समर्थक थे, राष्ट्रीय एकीकरण के समर्थक थे। और चूंकि ये चीजें भी जो इनके द्वारा शुरू की गई उसके पीछे भी लॉजिक है, वो आपको हम बताएंगे। लेकिन यहाँ पर आप ये जान लीजिए कि यदि आप शिवाजी उत्सव की शुरुआत कर रहे हैं, रामदास उत्सव की शुरुआत कर रहे हैं, गणेश उत्सव की शुरुआत, तो ऐसे शुरुआत के माध्यम से आप मुस्लिम समाज को आंदोलन में जोड़ नहीं सकते। उसी तरीके से आप भवानी काली पूजा की शुरुआत करेंगे, आप इसके माध्यम से मुस्लिम समाज को जोड़ नहीं सकते। क्रांतिकारी भी भवानी के समक्ष कसम खाते थे तो उसमें नहीं जोड़ सकते थे। फिर आप शिवाजी को और महाराणा प्रताप को राष्ट्रीय नायक के रूप में प्रस्तुत कर रहे हैं, क्योंकि इन्होंने मुसलमान शासकों के शिवाजी भी जो तो एक तरीके से औरंगजेब के विरुद्ध लड़े, महाराणा प्रताप लड़े एक तरीके से अकबर के विरुद्ध, तो आप उनको राष्ट्रीय नायक मानेंगे, औरंगजेब को और अन्य अकबर को खलनायक मानेंगे। तो फिर अब आप उम्मीद नहीं कर सकते कि मुसलमान जो है सो राष्ट्रीय आंदोलन से जुड़ेंगे या उनमें राष्ट्रीय एकीकरण की भावना आएगी, ये संभव नहीं था। उसी तरीके से आप गंगा में डुबकी लगाकर प्रभात फेरियां निकालेंगे और तब चाहेंगे कि स्वदेशी आंदोलन में बड़े पैमाने पर मुसलमानों की भागीदारी हो, तो संभव नहीं। इसलिए आप देखते हैं स्वदेशी आंदोलन में जो पढ़े लिखे मुसलमान, ऐसा नहीं था कि उनकी भागीदारी नहीं थी, लेकिन जो पढ़े लिखे मुसलमान थे उन्हीं की भागीदारी थी। जो ऑर्थोडॉक्सी परंपरागत विचारधारा के थे, जो इन लोगों को ज्यादा इसको पकड़ते हैं।
तो उन लोगों की भागीदारी से दूर रही। अब यहाँ पर यह भी जान लेने की जरूरत है कि इनसे जरूर सांप्रदायिकता का किसी न किसी रूप में विकास हुआ, इससे इनकार नहीं किया जा सकता। यहाँ पर समझने की यह जरूरत है कि शिवाजी और महाराणा प्रताप हमारे राष्ट्रीय नायक हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। बिल्कुल आज भी पूरे भारतवासी शिवाजी और महाराणा प्रताप की वीरता से प्रेरित होते हैं, पूरा राष्ट्र उनका सम्मान करता है, इसमें क्लेश मात्र का प्रश्न नहीं। लेकिन यदि मुसलमान होना एक विदेशी होने का प्रमाण नहीं है तो फिर औरंगजेब और अकबर भी विदेशी नहीं। उसने भी जो काम किया भारत के लिए काम किया, ऐसा नहीं है। आज आप देखिए जो भी आर्किटेक्ट बनाया मुगलों ने, जो भी काम किया, सब भारत में मौजूद है। तो यदि केवल केवल और केवल एक मुस्लिम होना विदेशीपन का सूचक नहीं है तो फिर औरंगजेब भी यहीं के, अकबर भी यहीं के, अन्य शासक भी यहीं। सभी को समझने की जरूरत है कि उसको नेशनल इंटीग्रेशन की भावना से समझने की जरूरत है कि हम किसको किस रूप में लेते हैं, ये ध्यान में रखने की जरूरत है। होना यहाँ पर यही चाहिए था कि औरंगजेब भी यहीं के, अकबर भी यहीं के, सभी शासकों ने किस रूप में काम किया उसको देखने की जरूरत है, मूल्यांकन करने की जरूरत है कि उन्होंने किस रूप में काम किया है। अब प्रश्न उत्पन्न होता है कि इन्होंने शिवाजी उत्सव, भवानी उत्सव, इस प्रकार के उत्सव की शुरुआत क्यों की? तो सबसे पहले देखो, इसका सबसे पहला कारण तो यह था कि संस्कृति के माध्यम से ये लोग एक भारत में उस समय सांस्कृतिक जागरण लाना चाहते थे, सांस्कृतिक जागरण लाना चाहते थे कि लोगों में एक सांस्कृतिक जागरण आए। एक दूसरा, इस तरीके के पर्वों का आयोजन करके, इस तरीके से चीजों को आयोजित करके ये लोग भारत में एक तरीके से सांस्कृतिक राष्ट्रवाद को बढ़ावा देना चाह रहे थे, सांस्कृतिक राष्ट्रवाद को बढ़ावा देना चाह रहे थे कि सांस्कृतिक राष्ट्रवाद भी। और आज भी आप देखते हैं कि गांव में यदि कोई यज्ञ होता है, आपके यहाँ कोई सार्वजनिक समारोह होता है, तो उसमें आप बड़े पैमाने पर मिलते जुलते हैं, जो भी गिले शिकवे होते हैं सब दूर हो जाते हैं। इसके माध्यम से क्या होता है कि समाज में भाईचारे की भावना बढ़ती है। तो इनका भी उद्देश्य यही था कि भाईचारे की भावना बढ़े। और इस सबसे भी पीछे क्या था कि चौथा और जो सबसे प्रबल कारण इन चीजों को बढ़ावा देने का था कि इस समय बीसवीं शताब्दी के प्रथम दशक में भारतीय समाज का एक तबका तेजी से पश्चिमीकरण की ओर जा रहा था और पश्चिमीकरण का वो अंधानुकरण कर रहा था, पश्चिमीकरण का अंधानुकरण कर रहा था। तो जाहिर सी बात है कि यदि भारत का तबका पश्चिमीकरण का अंधानुकरण कर रहा है, पश्चिमी परिधानों उसके संस्कृति को अपना रहा है, तो ऐसे में यहाँ पर सांस्कृतिक जागरण अधिक था। तो ये एक महत्वपूर्ण पॉइंट था कि इन्होंने इन चीजों की शुरुआत की थी। और उससे भी बड़ा चीज क्या था कि यदि ब्रिटिश शासन भारत में लंबे समय तक रहा और उसको थोपा भी गया था, इसके पीछे एक सांस्कृतिक नीति भी थी। तो उन्होंने हमारे संस्कृति को कमजोर कर कर दिया था, कमजोर करके बोल रहे थे कि इन लोगों की कोई संस्कृति नहीं है। आपने देखा होगा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद भारतीयों को अर्ध मानव की तरह प्रस्तुत किया गया था, समाचार पत्रों में गोरिल्ला की तरह प्रस्तुत किया गया था, व्हाइट मैन्स बर्डन का सिद्धांत लाया था। तो भारत की जो कल्चरल समृद्धि थी उसको इग्नोर करके ब्रिटिश कल्चरल समृद्धि को यहाँ पर डाला जा रहा था। और जाहिर सी बात है कि जब तक आपको अपने संस्कृति पर गौरव महसूस होगा, आप अपने आप के संस्कृति से गौरवान्वित नहीं होंगे, तब तक आप आगे नहीं बढ़ सकते हैं। तो इन लोगों का मूल प्रयोजन तो यही था कि जो भी तिलक थे, जो अरविंद घोष थे और ये जो अन्य थे, इन सभी लोगों ने जो सांस्कृतिक प्रतीक की शुरुआत की, सांस्कृतिक परंपरा की शुरुआत की, उसके पीछे लॉजिक यही था कि सांस्कृतिक जागरण बढ़े, सांस्कृतिक राष्ट्रवाद का विकास हो, देश में समाज में भाईचारे की भावना बढ़े, समाज का एक बड़ा तबका जो अंधानुकरण की ओर जा रहा वो रुक जाए, पश्चिमीकरण की ओर भाग रहा वो रुक जाए, और सबसे बड़ा चीज कि जो संस्कृति को हीन करने की विचारधारा चले थी कि भारतीय संस्कृति कुछ नहीं है, उस पर लोगों को फिर से गर्व करना है। और जब आप अपने ऊपर गर्व करेंगे तो आत्मबल बढ़ेगा, आत्मविश्वास बढ़ेगा, तभी आप दूसरे से लड़ सकते हैं संस्कृति के तौर पर। तो यही रीजन था कि शिवाजी उत्सव, रामदास उत्सव और गणेश उत्सव की शुरुआत की गई, भवानी और काली उत्सव की शुरुआत की गई और शिवाजी महाराणा प्रताप को राष्ट्रीय नायक के रूप में प्रस्तुत किया गया। और इसके पीछे ये लॉजिक था। फिर भी एक बार बता देता हूं कि ये जो भी थे किसी भी रूप में सांप्रदायिक नहीं थे, क्योंकि जो लॉजिक था इनका इसके पीछे ये आपको कहीं बुक में मिलेगा नहीं जो मैंने बता दिया है। अब इस लॉजिक को यदि आप पकड़ लेंगे तो समझ जाएंगे ये किसी भी रूप में सांप्रदायिक, चाहे वो तिलक हो, चाहे बाल गंगाधर तिलक हो, चाहे अरविंद घोष हो, चाहे बिपिन चंद्र पाल हो, ये लोग किसी भी रूप में सांप्रदायिक नहीं थे। बिल्कुल जो पॉइंट है वो बताया। लेकिन फिर भी क्या हुआ कि ऐसे प्रतीकों के प्रयोग होने से समा, मुस्लिम समाज का जो खासकर रूढ़िवादी तबका था, जो ऑर्थोडॉक्सी विचारधारा वाले लोग थे, जो इस तरीके की चीजों को आज भी ज्यादा पकड़ते हैं, उन लोगों का राष्ट्रवाद से विमुख होना शुरू हुआ, उनमें अलगाववाद की प्रवृत्ति आई गई, स्वतंत्रता आंदोलन से कटते गए और धीरे धीरे सांप्रदायिकता का किसी न किसी रूप में बढ़ावा मिल गया। इसीलिए आप देखते हैं कि आगे चलकर गांधी जी के द्वारा जब आंदोलन होता है, कहीं पर गीता का उद्धरण रखते थे तो वहीं पर वो कुरान का भी उद्धरण रखते थे। ये सबसे अच्छी रणनीति है, क्योंकि कुरान भी अपना है, गीता भी अपना है, तो दोनों का उद्धरण देंगे, दोनों जनता साथ चलेगी। यही काम होता था किसान आंदोलन के समय, जब आ, स्वामी सहजानंद सरस्वती उद्धरण देते थे तो कुरान का भी देते थे और गीता का भी देते थे। तो ये होना चाहिए था समरसता का पुट, वो करने से ये लोग चूक गए। और यदि यही कुछ ऐसा कर बैठते तो हो सकता था कि जो भारत का विभाजन हुआ, जो सांप्रदायिकता आई, वो नहीं होता। हालांकि जब इतिहास में कोई घटनाएं घटित हो जाती है तो उस पर तो कई सारे प्रश्न उठते हैं, लेकिन जब वो घट जाती है तो यह भी सत्य है कि वो इतिहास का भाग बन जाती है। और भारत में सांप्रदायिकता का विकास हुआ, देश का विभाजन उसके कारण हुआ, यह एक इतिहास का भाग है जो किसी भी चीजों से मिटाया नहीं जा सकता है। उग्र राष्ट्रवाद और इसको आप समझ गए हैं कि किस तरीके से इसकी चीजें हुई, तो उस पर हम लोग समझ गए हैं। <clears throat> अब सबसे जो नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा सांप्रदायिकता के विकास के कारण का और बढ़ने के कारण का, वह हो जाएगा यहाँ पर जो नेक्स्ट पॉइंट जो हो जाएगा वहां पर यह हो जाएगा देश का आर्थिक पिछड़ापन, देश का आर्थिक पिछड़ापन और सांप्रदायिकता। देश का आर्थिक पिछड़ापन और सांप्रदायिकता, इससे कैसे सांप्रदायिकता को आप रिलेट करेंगे, कैसे आप लिंक करेंगे, ये बहुत मायने रखता है। सांप्रदायिकता ये ध्यान में रखने की जरूरत है। तो देश का आर्थिक पिछड़ापन और सांप्रदायिकता किस तरीके से आगे बढ़ता है ये आप ध्यान से देखिए। सबसे पहले क्या था कि ब्रिटिश शासन के लंबे शासनकाल में, चाहे आप मूल रूप से सत्रह सौ सत्तावन से मान लो, जब से प्लासी की उनकी विजय हुई, सत्रह सौ सत्तावन से लेके उन्नीस सौ सैंतालीस तक रोजगार के मोर्चे पर इनके द्वारा कोई काम नहीं किया। ब्रिटिश शासक के द्वारा रोजगार के मोर्चे पर कोई काम नहीं किया गया। और ये कोई आश्चर्य की बात भी नहीं थी, क्योंकि वहाँ वो रोजगार सृजन करने के लिए आए ही नहीं थे। वो भारत का आर्थिक रूप से, सांस्कृतिक रूप से, राजनीतिक, सामाजिक रूप से दोहन करने के लिए आए थे, तो उनका तो ये काम भी नहीं था। तो रोजगार के मोर्चे पर कोई काम नहीं किया इन्होंने, कोई काम नहीं किया। और जाहिर सी बात है कि ना केवल रोजगार की बल्कि इस समय तक शिक्षित बेरोजगारी जो थी वो काफी चरम पर थी। शिक्षित बेरोजगारी काफी चरम पर थी और शिक्षित बेरोजगारी जो थी काफी, शिक्षित बेरोजगारी एक जटिल समस्या का रूप धारण कर रही थी। जटिल समस्या, जटिल समस्या का रूप धारण कर रही थी। और जाहिर सी बात है कि जब बेरोजगारी जटिल समस्या का रूप धारण करेगी, इसका क्या इम्पैक्ट होगा ये आप जानते हैं। तीसरा, इस समय जो सर थोड़ी बहुत क्या थी, मैंने पहले भी कहता बताया कि सरकारी नौकरी था, तो सरकारी नौकरी के लिए क्या था कि जो क्लर्क, किरानी, चपरासी का मिलता था, तो सरकारी नौकरी के लिए क्या था, कड़ी प्रतिस्पर्धा थी। सरकारी नौकरी के लिए क्या था, कड़ी प्रतिस्पर्धा थी, क्योंकि नौकरी तो सीमित था, जो कंपनी के कर्मचारी के रूप में कुछ कुछ मिलना है, सेना में मिलना वो भी सबको नहीं मिलता था, छोटे छोटे पद पर आपको मिलना है। तो जाहिर सी बात है कि अब इसका क्या अर्थ है कि एक तो जब किसी भी क्षेत्र में, अब पहला निष्कर्ष यहाँ से ये निकलता है कि जब रोजगार के क्षेत्र में क्या था, पहला की पॉइंट कि अवसर यहाँ पर क्या था, सीमित था, और जो अवसर था वहां पर क्या था, कड़ी प्रतिस्पर्धा थी। तो जब रोजगार के अवसर सीमित हैं, जो सीमित अवसर हैं उसमें कड़ी प्रतिस्पर्धा है, तो जाहिर सी बात है कि इस सीमित अवसर को प्राप्त करने के लिए, इस सीमित अवसर को प्राप्त करने के लिए, इस सीमित अवसर को प्राप्त करने के लिए, इस सीमित अवसर को प्राप्त करने के लिए क्या होगा?
प्राप्त करने के लिए ये अब किसका रूप लेगा? सीमित अवसर को प्राप्त करने के लिए लोग सांप्रदायिक और धार्मिक भावनाएं जगाएंगे और बाद में जातिगत और प्रांतीय भड़का भावनाएं भी भड़काने की कोशिश की गई। इस सीमित अवसर को प्राप्त करने के लिए जो रूढ़िवादी लोग थे, जो इस तरीके के विचारों में पसंद करते थे, जो रूढ़िवादी लोग थे, जो अलगाववाद के समर्थक थे, लोगों रूढ़िवादी लोगों के द्वारा रूढ़िवादी लोगों के द्वारा दूसरा जो अलगाववादी लोग थे, अलगाववादी थे यानी कि जो सेपरेटिज्म के समर्थक थे, ऐसे लोगों के द्वारा किया गया कि रोजगार के नाम पर जो है तो विशेषकर राजनीति की शुरुआत कर दी गई। रोजगार के नाम पर राजनीति की शुरुआत, और ये तो आज भी भारत में होता है, रोजगार के नाम पर राजनीति की शुरुआत। और जब रोजगार के नाम पर राजनीति की शुरुआत होगी तो इसी के आधार पर आगे क्या भड़केगा, विभिन्न संप्रदाय की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाया जाएगा, धार्मिक भावनाओं के नाम पर दोहन होगा लोगों का, धार्मिक भावनाओं के आधार पर, जाति के आधार पर लोगों का क्या होगा, फिर संप्रदाय के आधार पर या प्रांत के आधार पर क्या होगा, लोगों का दोहन होना शुरू होता है। ये जो तो ऐसे में क्या होता है ना कि जब रोजगार के अवसर कम हो, उसके अवसर सीमित हैं, कई प्रतिस्पर्धा है, तो ऐसे लोगों में क्या होता है ना, ऐसी स्थिति में कि जो रूढ़िवादी तबके के लोग होते हैं, जो अलगाववाद के होते हैं, जिनका इसी में हित होता है, वो लोग लोगों के धार्मिक भावनाओं के साथ खिलवाड़, उसके आधार पर समाज को तोड़ना जोड़ना, जाति के आधार पर, आरक्षण के आधार पर, नौकरी के नाम पर समाज को जोड़ना तोड़ना, प्रांत के नाम पर समाज को जोड़ने तोड़ने का काम शुरू करते हैं। और ऐसे स्थिति में क्या होता है कि सांप्रदायिकता और अलगाववाद जैसी जो विचारधाराएं हैं काफी तेजी से फलनी फूलनी शुरू हो जाती है। तो जाहिर सी बात है कि ये जो देश का आर्थिक पिछड़ापन था, इस देश के आर्थिक पिछड़ेपन ने क्या किया, जिसमें मैंने जो एनालिसिस किया इसको ध्यान में रखना है, इसने किसी न किसी रूप में सांप्रदायिकता के विकास को बढ़ावा दिया था। ये आपको ध्यान में रखने की जरूरत है। नेक्स्ट पॉइंट जो हो जाएगा सांप्रदायिकता के विकास में, वह हो जाएगा मुस्लिम लीग और उसकी सांप्रदायिकता। मुस्लिम लीग, मुस्लिम लीग और उसकी सांप्रदायिकता। अब यहाँ से आप सांप्रदायिकता के दूसरे फेज में, यदि आपने पहला लेक्चर देखा होगा जिसी पर आधारित है मुस्लिम लीग और सांप्रदायिक, यदि उस लेक्चर को आपने देखा होगा तो अब आप समझ लीजिए कि अब नरमपंथी सांप्रदायिकता का चरण बीत चुका है और अब मॉडरेट सांप्रदायिकता के चरण में लीग की स्थापना के साथ ही प्रवेश कर जाते हैं।
तो सबसे पहले मुस्लिम लीग और इसकी सांप्रदायिकता की नीति क्या है, तो सबसे पहले आप देखिए कि मुस्लिम लीग की जो स्थापना हुई थी, यह स्थापना 1906 में हुई थी। इसकी स्थापना 1906 में हुई थी और इसकी स्थापना में जो सहायक रहे थे कि ढाका के नवाब जो आगा खान थे और नवाब मोहसिन उल मुल्क के नेतृत्व में हुआ था। ये ढाका के नवाब ढाका के नवाब आगा खान और नवाब मोहसिनुल मल्क सुनुल मुल्क नवाब मोहसिनुल मुल्क के नेतृत्व में हुई थी के नेतृत्व में हुई थी। देखिए ये जो मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी, थोड़ा सा आप इसके पीछे की राजनीति को समझिए। ये जो है ना बेसिकली क्या था कि इस समय तक सरकारी नौकरी की जो मैंने आपको बताया था वो स्थिति काफी गर्म था। और आप देख रहे हैं ये समय कब का, 1906 के, यानी 20वीं शताब्दी के प्रथम दशक का। तो 20वीं शताब्दी का जो प्रथम दशक था यानी कि 1900 से लेके 1910 तक का, ये भारत में क्या है, एक ऐसा समय जिस समय भारत में एक उग्र राष्ट्रवाद का विकास हो रहा था, जुझारू राष्ट्रवाद आप जिसको कहेंगे, उग्र राष्ट्रवाद का विकास हो रहा था, या आप कह सकते हैं जो संघर्षशील राष्ट्रवाद की भावना थी, जो जुझारू राष्ट्रवाद जो ब्रिटिश सरकार को चुनौती दे रहा था। और ये वही समय था जिस समय क्रांतिकारी राष्ट्रीय आंदोलन का भी बीजारोपण हो रहा था, क्रांतिकारी विचारधाराएं काफी तेजी से फैलने रही। तो ये जो दोनों विचारधाराएं थी, जो उग्रपंथ का विकास हो रहा था, जो जुझारू राष्ट्रवादी थे, संघर्षवादी थे, और जो क्रांतिकारी राष्ट्रीय आंदोलन का विकास हो रहा था, यह दो विचारधाराएं ब्रिटिश सरकार को बड़े पैमाने पर चुनौती प्रस्तुत कर रही थी। और जाहिर सी बात है कि ब्रिटिश सरकार का यह काम ही था कि ऐसे चुनौती का सामना करने के लिए वो सांप्रदायिकता का सहारा लेते थे। जैसे मैंने पहले जब ब्रिटिश सरकार की पॉलिसी पर चर्चा की थी तो आपको बताया भी था। तो यहाँ पर ऐसे जुझारू आंदोलन और ऐसे जुझारू जो प्रवृत्तियां भारत में विकसित हो रही थी उसको काउंटर करने के लिए ही अंग्रेजों के इशारे पर मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी एक तरीके से। इससे पहले ये जो ढाका के नवाब और इनके सहयोगी थे, शिमला में जाके वायसराय से उस समय मिले और वायसराय के इशारे पर ही मुस्लिम लीग की स्थापना करवाई गई थी। इसलिए मुस्लिम लीग जब तक बना रहा अंग्रेजों के हाथों की कठपुतली बना रहा। फिर जाकर एक तरीके से 1908 में मुस्लिम लीग का एक तरीके से संविधान बनता है। 1913 में जाकर अस्थायी रूप से आगा खां मुस्लिम लीग के अध्यक्ष भी बन जाते हैं। और जब अध्यक्ष बनते हैं तो मुस्लिम लीग की जो कार्यशैली थी और इसने क्या क्या कब किया, उस आधार पर आप समझ जाएंगे कि मुस्लिम लीग की स्थापना होने से किस तरीके से सांप्रदायिकता को बढ़ावा मिलता है और किस तरीके से सांप्रदायिकता का विकास होता है। तो मुस्लिम लीग की स्थापना चूंकि अंग्रेजों के इशारे पर ही हुई थी, जो मैंने बताया वो आप उसको समझ गए होंगे।
तो मुस्लिम लीग के द्वारा उपनिवेशवाद की कोई आलोचना नहीं की। मुस्लिम लीग के द्वारा उपनिवेशवाद की कोई आलोचना नहीं की। और जाहिर सी बात है कि चूंकि आप उसी के समर्थक हैं, यानी आलोचना नहीं कर रहे हैं, कोई आलोचना नहीं, तो जाहिर सी बात है कि आप उनके विचारधारा के समर्थक हैं, आप उन्हीं के इशारे पर चलना है और आप चल भी रहे हैं। दूसरा, इसने बंगाल विभाजन का भी समर्थन किया, बंगाल विभाजन का समर्थन किया, क्योंकि मुस्लिम लीग की जो स्थापना हुई थी वो बेसिकली रूढ़िवादी तबके के मुसलमानों के साथ हुई थी, क्योंकि बंगाल विभाजन के खिलाफ जो स्वदेशी आंदोलन हुआ था उसमें भी कई सारे राष्ट्रवादी मुसलमान थे। तो बंगाल विभाजन की जो है सो एक तरीके से समर्थन किया था, बंगाल विभाजन का इन्होंने क्या किया था, समर्थन किया था। और बंगाल विभाजन भी जो अंग्रेजों ने किया था वो बांटो और राज करो की नीति पर ही आधारित है। तो आप बांटो और राज करो की नीति वाली बात का समर्थन कर रहे हैं, आप इसका अर्थ है कि आप सांप्रदायिकता का समर्थन कर रहे हैं। दूसरा, तीसरा, इनके द्वारा जो है सरकारी नौकरी में, जैसे मैंने पहले ही कहा कि इसी को लेकर ये वायसराय से शिमला में मिले भी थे, सरकारी नौकरियों में मुसलमानों के लिए विशेष व्यवस्था की जाए इसकी मांग की। सरकारी नौकरियों में मुसलमानों के लिए विशेष व्यवस्था हो, मुसलमानों के लिए सरकारी नौकरी में मुसलमानों के लिए विशेष व्यवस्था हो उसकी मांग की, विशेष व्यवस्था की मांग की, विशेष व्यवस्था की मांग की। तो ये भी एक तरीके से सांप्रदायिक राजनीति को हवा देने जैसी बात थी। फिर इन्होंने मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन की मांग की और इसको मांग मनवा के भी रहे। मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन की मांग, मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन, पृथक निर्वाचन की मांग। तो मुसलमानों के लिए इन्होंने पृथक निर्वाचन की मांग की और उसको मनवा कर भी रहे, ये भी सांप्रदायिक। फिर इन्होंने भी कहा कि जो मुसलमानों का हित है वह हिंदुओं के हित से अलग है। मुसलमानों का हित जैसे कि सांप्रदायिक विचारधारा की मान्यता है उसी की बात की जा रही है। मुसलमानों का हित हिंदुओं के हित से अलग है, हिंदुओं के हित से अलग है, यानी कि दोनों पंथ के हित अलग अलग है, मुसलमानों का हित हिंदुओं के हित से अलग है। तो जाहिर सी बात है कि मुस्लिम लीग जो है आप देख रहे हैं बिल्कुल, और कांग्रेस की जो राष्ट्रीय मांगे होती थी, लोकतांत्रिक मांगे होती थी, उसकी आलोचना करना इनका काम होता था। तो पूरे जीवन चरित्र तक मुस्लिम लीग, जिसकी स्थापना 1906 में ढाका के नवाब आगा खान और मोहसिन उल मुल्क के नेतृत्व में हुआ था, 1908 में इसका संविधान बनकर तैयार होता है, 13 में आगा खान स्थायी रूप से अध्यक्ष बन जाते हैं।
और इसकी स्थापना ही हुई थी, वायसराय से ये लोग मिलने के लिए शिमला गए थे, वहां पर वायसराय के इशारे पर ही हुई थी। और अंग्रेजों ने क्यों करवाया था, तो एक प्रतिद्वंदी शक्ति के रूप में करवाया था, क्योंकि उस समय अंग्रेजों को दो प्रमुख शक्ति से चुनौती मिल रही थी, एक थे उग्र राष्ट्रवादी और दूसरे क्रांतिकारी राष्ट्रवादी। तो इन दोनों विचारधाराओं को कमजोर करने के लिए राष्ट्रीय आंदोलन की मांग, उसकी विचारधारा, स्वतंत्रता की मांग को कमजोर करने के लिए इन्होंने मुस्लिम लीग की स्थापना करवाई। और मुस्लिम लीग का जो आइडियोलॉजी था, चूंकि उन्हीं के इशारे पर हो रहा था, तो उपनिवेशवाद की इन्होंने कोई आलोचना नहीं की, बंगाल विभाजन का समर्थन किया। और फिर से बता दूं कि बंगाल विभाजन अंग्रेजों की बांटो और राज करो की नीति की एक पराकाष्ठा है, उसका आप समर्थन कर रहे हैं। एक तरीके से आप उनके नीति और उसके सांप्रदायिक विचारों का समर्थन कर रहे हैं। सरकारी नौकरियों में मुसलमानों के लिए विशेष व्यवस्था की मांग कर रहे हैं, एक तरीके से आरक्षण की मांग कर रहे हैं। जब अवसर सीमित है, ये नहीं कि आप सरकारी नौकरी मिलेगा कैसे, कैसे मिलेगा, आधुनिक शिक्षा ग्रहण करने से मिलेगा, क्योंकि वो अंग्रेजी पढ़े लिखे लोगों को मिलता था। आप उस समय भी, जिस समय अंग्रेजी पढ़े लिखे लोगों को शिक्षा मिल रही, नौकरी मिल रही है, उस समय भी आप कुरान की शिक्षा पर बल देंगे तो फिर कहाँ से आप मिलेंगे। जाहिर सी बात है कि आप जानबूझकर ऐसे बातों को उठा रहे हैं ताकि सांप्रदायिक बीजारोपण हो, इसकी भावना को बढ़ावा मिले। मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन की मांग और उन्नीस सौ नौ के एक्ट में इनको मिल भी जाता है, क्योंकि मैंने कहा कि अंग्रेजों के इशारों पर ही सब कुछ किया गया था, ऐसा करें, ऐसे ऐसे आगे बढ़ेंगी। और फिर मुसलमानों का हित हिंदुओं से अलग है, ऐसी बातें करना, कांग्रेस की लोकतांत्रिक और राजनीतिक मांगों की आलोचना करना, ये तमाम जो इनके चरित्र हैं, इनके सांप्रदायिक चरित्र को बताता है। और यहाँ से शुरू होकर और आगे देश विभाजन तक पूरी तरीके से इनका इस चरित्र रहता है। तो इसके कारण यहाँ से क्या होता है, उन्नीस सौ छह से अब सांप्रदायिकता अपने दूसरे चरण में प्रवेश कर जाता है, जो मैंने आपको फेज वाइज बताया था कब से कब तक है, वहां तक। अब जो इसके अगला पॉइंट होंगे उसमें क्या हो जाएगा कि एक एक पॉइंट जब आप जान रहे हैं तो अगला पॉइंट हो जाएगा कि उन्नीस सौ नौ का एक्ट, उन्नीस सौ नौ का एक्ट और सांप्रदायिकता, उन्नीस सौ नौ का एक्ट और सांप्रदायिकता, उन्नीस सौ नौ का एक्ट और सांप्रदायिकता। तो यहाँ से हम अगले लेक्चर में चर्चा करेंगे, यहाँ से अगले लेक्चर में चर्चा करेंगे, अगले लेक्चर में इस पर चर्चा करेंगे। यानी यहाँ से लेके देश विभाजन तक एक और लेक्चर, तीसरा वीडियो आपके पास आएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो पूरी तरीके से कॉन्सेप्चुअल टॉपिक है, कई सारे कॉन्सेप्ट, हर एक के पीछे लॉजिक मैंने बताया है और लॉजिक कॉन्सेप्ट के हिसाब से आपको समझना है। और एक बार फिर से बोलूँगा, ये ऐसा टॉपिक है जहाँ पर किसी भी पूर्वाग्रह से।
ग्रसित हुए बिना एनालिसिस की भी ज़रूरत है। तो मैं अपनी तरफ से कोशिश कर रहा हूँ कि हर एक वो चीज़ आप तक पहुँचे जो ऑथेंटिक है और सही है। और आपको भी कहता हूँ कि जब भी आप जो एस्पिरेंट्स हैं वीडियो देखें, किसी भी पूर्वाग्रह की भावना से ये वीडियो ना देखें और बिल्कुल जो इतिहास का निष्पक्ष मूल्यांकन है मैं वही करके आपके सामने दे रहा हूँ। तो आप इस वीडियो को देखिए और अगले वीडियो में फिर मैं 1909 के एक्ट से लेके उन्नीस सौ सैंतालीस तक आपको लेके चलूँगा, किस तरीके से ये कहानी आगे बढ़ती है। तब तक आप सभी लोग इस वीडियो को देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और यदि आपके या आपके मित्रों में से कोई Unacademy के जीएस का सब्सक्रिप्शन लेना चाहता है तो प्लस कोर्स का सब्सक्रिप्शन लेना चाहेंगे तो प्लस कोर्स के 12 मंथ का जो सब्सक्रिप्शन फीस है ये उनचास हज़ार पाँच सौ रुपया है। और यदि मेरा रेफरल कोड ShankarYT आप प्रयोग करेंगे तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तब बारह मंथ का सब्सक्रिप्शन आपको चौवालीस हज़ार पाँच सौ पचास में मिल जाएगा। और यदि आप चौबीस मंथ का प्लस कोर्स का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो ये बहत्तर हज़ार का है। और यहाँ पर भी यदि मेरा रेफरल कोड ShankarYT प्रयोग करेंगे जो आप यहाँ देख रहे हैं तो आप टेन परसेंट इंस्टेंट डिस्काउंट पाएंगे। तब चौबीस मंथ का सब्सक्रिप्शन आपको चौंसठ हज़ार आठ सौ में प्राप्त हो जाएगा। इसी प्रकार यदि आप जीएस का जो दूसरा आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है वो लेना चाहते हैं तो जीएस के दूसरे आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन का जो बारह मंथ का सब्सक्रिप्शन है वो उनहत्तर हज़ार पाँच सौ का है। यहाँ पर भी आप मेरा रेफरल कोड ShankarYT प्रयोग करेंगे तो आप टेन परसेंट डिस्काउंट पाएंगे। तब बारह मंथ का जो सब्सक्रिप्शन है ये बासठ हज़ार पाँच सौ पचास का है। और यदि आप चौबीस मंथ का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो यह एक लाख सात हज़ार का है। यहाँ पर भी यदि आप मेरा रेफरल कोड ShankarYT प्रयोग करेंगे तो टेन परसेंट डिस्काउंट पाएंगे। तब चौबीस मंथ का जो सब्सक्रिप्शन है आइकॉनिक वो आपको छियानवे हज़ार तीन सौ में प्राप्त कर लेंगे। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आपको मिलता क्या क्या है, आपको डेली लाइव क्लास मिलता है, टेस्ट सीरीज मिलता है, अनलिमिटेड प्रैक्टिस और स्ट्रक्चर शेड्यूल मिलता है। ये चीज़ें आपको प्लस कोर्स में भी मिलता है, दोनों में। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में एक्स्ट्रा क्या मिलता है तो पर्सनल कोच मिलता है, daily mains question answer practice, study planner और पर्सनल फीडबैक के आधार पर आपकी तैयारी कराई जाती है। और जाहिर सी बात है जो आप सिविल सेवा, जो देश की सबसे प्रतिष्ठित सेवा, सबसे टफ कंपटीशन है, उसकी आप तैयारी करें तो वहाँ पर एक प्रशिक्षक का होना जरूरी है ताकि आपको वो सही गलत क्या है ये बताएं, आपके लिखे हुए कंटेंट को चेक करें, आपका सही मार्गदर्शन करें और आपकी उंगलियों को पकड़कर आपको यूपीएससी के दहलीज तक पहुंचाएं। तो वो आपको आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन से मिलता है। और अब आप ऑप्शनल पेपर का अलग से सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। ऑप्शनल पेपर का जो अलग से सब्सक्रिप्शन है, बारह मंथ का जो सब्सक्रिप्शन है ये सत्ताईस हज़ार पाँच सौ का है। और यदि आप मेरा रेफरल कोड ShankarYT प्रयोग करेंगे तो टेन परसेंट डिस्काउंट पाएंगे। तब बारह मंथ का जो सब्सक्रिप्शन है ऑप्शनल पेपर का ये चौबीस हज़ार सात सौ पचास में प्राप्त हो जाएगा। और मैंने Unacademy के यूट्यूब चैनल पर ज्योग्राफी ऑप्शनल पेपर की शुरुआत की है। ज्योग्राफी ऑप्शनल पेपर की क्लास होती है टू पी एम में होती है, आप उसमें हमसे जुड़ सकते हैं। अभी इसकी पहली क्लास हुई है जिस पर मैंने।
केवल और केवल ओरिएंटेशन क्लास के रूप में सिलेबस, प्रश्न के नेचर, इन सब चीज़ों पर चर्चा किया। आज जो है उसमें एक और ओरिएंटेशन क्लास होगा और देन आफ्टर हम टॉपिक पर चल पड़ेंगे। तो आप उसमें भी पार्टिसिपेट करें। यदि आपका ज्योग्राफी ऑप्शनल पेपर है और आप सब्सक्रिप्शन लें, मेरा रेफरल कोड यूज़ करें ShankarYT, आप हमसे जुड़ जाएंगे। और फिर इस वीडियो को सभी लोग लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि अधिक से अधिक लोग इस वीडियो को देखें, लाभ उठाएं, बेनिफिट उठाएं। और सभी को थैंक यू है, धन्यवाद है। अगले लेक्चर में हम आपके लिए तीसरा लेक्चर लेके आएंगे, जिसमें 1909 के एक्ट से लेकर और 1947 तक किस तरीके से सांप्रदायिकता चलता है उस पर डिटेल से चर्चा करेंगे। तब तक इस वीडियो को एक बार कहेंगे फिर से देखिए, अपना नोट्स बनाइए। थैंक यू, धन्यवाद। आपका जो मध्यकाल है वो छूटेगा नहीं, ये भी ध्यान में रखने की जरूरत है। ये एक और लेक्चर में जाएगा, क्योंकि जब शुरू हुई है तो खूब अच्छे से आपको इसको जानिए, वो ज़्यादा है, क्योंकि टॉपिक जंप करने से कोई फ़ायदा नहीं है। एक लेक्चर में और ये जाएगा और देन आफ्टर जो है सो हम फिर आपके पास मध्यकाल का लेक्चर लेके कंटिन्यू आ जाएंगे। तब तक के लिए थैंक यू।